नालंदा जिले में इन दिनों बदमाशों का होसला बुलंद है, मुरोरा पंचायत के मुखिया पती त्रिलो की प्रसाद के बाद, रविवार को धरहरा की मुखिया रिंकु देवी के पती रुपेश कुमार उर्फ विजय कुमार के मोबाइल पर बदमाशों ने दो बार फोन कर जान से मारने की धमकी दी मुखिया पती ने नालंदा थाना में आवेदन देकर सुरक्षा की गुहार लगाया है मुखिया पती ने बताया कि मेरे मोबाइल पर दो बार फोन कर गाली गलोज देते हुए जान मारने की धमकी दिया इसके बाद से पूरा परिवार देहशत में है उन्होंने बताया कि फोन करने वाले को को मैं नहीं जानता हूँ प्रभारी थाना ध्यक्ष मदन सिह ने बताया कि मुख्या पती द्वारा आवेदन दिया गया है मामले की छानबीम की जा रही है मामला पंचायती से जुड़ा है जिस पक्ष में मुख्या द्वारा फैसला नहीं सुनाया गया है उसी पक्ष द्वारा इस तरह मोबाइल कर गाली गलोच किया जा रहा है जल्द ही मामले का खुलासा कर लिया जाएगा पंचायती तो हम किये ही नहीं थे अब उनको लगता है कि मेरे साथ गलत किया है तो परसासन केप आ जा कर क्या नानुत्या पुरा मेरा वेस कुमार ना मुगा उठ दिया कुमार मुख्या पती धरारा पंचाइड यह ताप कुछिए